सीकर के गोखुलपुरा थाना इलाके के अंतरगत आने वाले जुराठड़ा गाउं के पूर्व सरपंच कमलीश राव की संदिक्द मौत का मामला सामने आया है घर से करीब 700-800 मीटर की दूरी पर ही सड़क किनारे देर रात पूर्व सरपंच घायल अवस्था में मिले थे इसके बाद बाइक स्लिप हुई और सड़क किनारे वह गिर गए आज सुबर सीकर के गोखुलपुरा पुलिस को सूचना मिली तो पुलिस मौके पर पहुँची सियो सीटी आई पीएस शाहिन सी ने भी मौका मौईना किया है पुलिस के अनुसार रात को पर जोनों को पूर्व सरपंच कमलेश राव अपने घर की तरफ जाने वाली सड़क किनारे गायल अवस्था में पड़े मिले थे इसके बाद उन्हें अस्पतार लाए गया तो डोक्टरों ने उन्हें म्रत घुशित कर दिया ग्रावनों के अनुसार शरीर पे चोट के निशान मिले हैं ऐसे में अंदेशा है कि कमलेश के साथ कोई अन्होनी भी हो सकती है उनके पास बाइक भी थी आज सुबह जब पुलिस के द्वारा बाइक को चेक किया गया तो उस पर भी स्लिप होने जैसे निशान मिले है इसके बाद पुलिस ने मामले में हर एंगल से जाच शुरू कर दी है इसी दोरान पुलिस को एक सिसी टीवी केमरे की फूटेज से क्लू हाथ लगा की गाई के हमले से एक बाइक गिरी है इसके बाद जब पुलिस ने घटना इस तल से करीब 600-700 मीटर के एरिया में तलाश करना शुरू किया तो पुलिस को गाई भी मिल गई जिसके सींग पर खून लगा मिला है टीम ने उसके सेंपल भी लिये हैं ऐसे में संभावना है कि गाई ने सींग कमलेश के सीने पर मारा हो इसके बाद बाइक एनियंतरित होकर के गिर गई फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर गोखलपुरा ऐसे चो दिलिप सिंग का कहना है कि मौके से एफसल टीम और डॉग उसका टीम के द्वारा साक्षे जुटाए गए है प्रात्मे के जाच में सामने आए है कि गाई ने कमलेश के सीने पर सींग मारा है परिजनों के द्वारा हत्या की रिपोर्ट दी गई है मेडिकल बोर्ट से पोश्ट मार्टम करवा कर शेव परिजनों को सो पाच आएगा हम आपको बतातें कि कमलेश राव पूरो सरपंच सरदार राव के चचे रिभाई हैं सरदार राव की साल 2017 में सुभाश बराल और लॉरेंस के द्वारा संपत नहरा और हर्विंदर के जर्ये हत्या करवाई गई थी क्योंकि सुभाश बराल का चाचा हर्देवराम और सरदार राव दोनों इस सीट पर दावेदारी जाता रहे थे लेकिन पंचायत उक्चुनाव में सरदार राव का दबदबा बढ़ने लगा तो हर्देवराम ने यह बात बराल को बताई फिर लॉरेंस और बढ़ने मिलकर चोधरी सरदार राव के हत्या करवादी गले का टोल्य जारिवान नाश दो को बढ़ने मिलकर फितर के सहाओं लेकिना अच्छाम प्लोग मुटता है